हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ पे बात करेंगे न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो थर्ड और आखिरी टी ट्वेंटी खेला जाएगा। देखो फिर से चेंजेस हुए हैं, फिर से कुछ एक प्लेयर इंजर्ड हुए हैं, तो आपको सारी चीज़ें इस वीडियो में पता चलेंगी और टीम कैसे बनाना है, स्मॉल लीग ग्रैंड लीग कौन से खिलाड़ी आज आपके लिए ट्रम्प पिक का काम करेंगे, ऐसी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में शेयर की जाएगी जिससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की टीम बनाने में। तो बस आपको ये पूरा वीडियो देखना है विदाउट स्किप किए। अगर आप ये वीडियो पूरा देखोगे तो ही एक आप अच्छी टीम बना पाओगे, अदरवाइज ना फिर आप आगे वीडियो पे कमेंट करोगे कि देखो ऐसा तो हुआ नहीं। अगर आप पूरी वीडियो नहीं देखोगे तो लॉजिक नहीं पकड़ पाओगे और फिर आपकी चीज़ें मिस हो जाएंगी और आप टीम अच्छी नहीं बना पाओगे, अपने प्लान्स को एग्जीक्यूट ही नहीं कर पाओगे, तो रिजल्ट के अच्छे होने का उम्मीद क्यों कर रहे हो फिर। तो ये सारी चीज़ें हैं, आपको वीडियो पूरा देखना ही पड़ेगा विदाउट स्किप किए। देखो ये जो मुकाबला है सुबह साढ़े पाँच बजे स्टार्ट होगा ईडन पार्क ऑकलैंड में। नो रेन, रेन के कोई चांस नहीं है, तो पाँच बजे आपको जगना पड़ेगा। तो अगर आप जग पाओ तभी आप जो है इन्वेस्ट करना, ठीक है। अदरवाइज आफ्टर टॉस देखो अलार्म लगा लेना, अगर आप जग गए तो उसके बाद इन्वेस्ट कर देना, कोई दिक्कत नहीं है। ऑकलैंड का विकेट मैं आपको ऐसे ही बता देता हूँ ओरली। ऑकलैंड का विकेट एक बैटिंग फ्रेंडली ट्रैक रहता है, फ्लैट ट्रैक रहता है, बाउंड्री शॉर्ट रहती है, तो यहाँ पर रन्स बनाना थोड़ा ईजी रहता है और स्टार्टिंग में थोड़ा पेसर्स को मदद मिलता है, ठीक है। थोड़ा सा इनिशियल फेस में पेसर्स को मूवमेंट मिलता है, तो अगर बल्लेबाज पेसर्स के मूवमेंट को झेल गए तो बाद में रन्स बना सकते हैं, तो ये ध्यान रखना। अगर आप बात करें डेटा की तो चौबीस मुकाबलों में एक सौ उनसठ का, एक सौ उनहत्तर का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर है, ठीक है। अब लास्ट मैच में क्या हुआ, ऑस्ट्रेलिया ने एक सौ चौहत्तर बनाया और न्यूजीलैंड की टीम एक सौ दो पे कोलैप्स कर गई। यहाँ पर स्पिनर्स को छः, पेसर्स को तेरह, तेरह में से आठ विकेट पेसर्स को फर्स्ट इनिंग में मिले, ठीक है। तो जो मैंने आपको चीज़ें बताई वही चीज़ें आपको यहाँ पे दिख रही है। अब ऐसा है कि अगर खुद बल्लेबाज खराब खेले या फिर इनिशियली उन्होंने विकेट फेंक दी है तो फिर उनसे आप अच्छे स्कोर की उम्मीद नहीं कर सकते, लेकिन फिर उसका ब्लेम आप पिच पे नहीं डाल सकते, यार पिच बल्लेबाजी के लिए अच्छी नहीं थी, बल्लेबाज ही खुद खराब खेले तो अलग बात रहता है, ठीक है। आ, इससे पहले दो मैचेस यहाँ खेले गए, देखो यहाँ एक सौ छियानवे बना या दो सौ छब्बीस बना। ये नहीं कि हर बार दो सौ बनता है, लेकिन हाँ ठीक ठाक स्कोरिंग हो जाता है अगर खुद बल्लेबाज खराब ना खेले तो। ये दो मुकाबलों में चार विकेट स्पिनर, छब्बीस विकेट पेसर, तो पेसर्स ने थोड़ा एडवांटेज लिया जैसा मैंने आपको बताया। न्यूजीलैंड ये सीरीज हार चुकी है, ऑस्ट्रेलिया ये सीरीज जीत चुकी है। तो देखो चेंजेस क्या हो सकते हैं, वहाँ पे डेवन कॉनवे नहीं खेलेंगे, टिम साइफर्ट डायरेक्ट प्लेइंग में, प्लेइंग इलेवन में आने चाहिए। अब उनका बैटिंग ऑर्डर क्या रहेगा वो देखना थोड़ा मुश्किल रहेगा। यहाँ पर ना आपको दो लेफ्ट हैंडर दिखेंगे, यहाँ पे मैक्सिमम राइट हैंडर है, तो मैचअप्स उतना ज़्यादा है नहीं। <clears throat> अगर हम यहाँ पे बात करें न्यूजीलैंड के प्लेइंग इलेवन, तो जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर है फिन एलन, टिम साइफर्ट अगर खेलते हैं तो Mitchell Santner, Glenn Phillips, Adam Milne, Boult and Ferguson, ये इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं।
इवन दो यहाँ पे बेन सीयर्स भी अच्छे हैं। अगर आप देखोगे इनका फॉर्म तो फिन एलन ने एक मैच में बत्तीस किया, विलियम फ्लॉप, टिम साइफर्ट का रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा है नहीं, मिचेल सेंटनर ने ठीक किया हुआ है, ग्लेन फिलिप्स ने अच्छा किया, उसके बाद जॉश क्लार्कसन को ज़्यादा मौका मिला नहीं, एडम मिल ने लास्ट मैच में दो wicket, Trent Boult zero wicket, Lockie Ferguson ने काफ़ी अच्छा किया, बेन सीयर्स ने भी दो विकेट निकाले लास्ट मैच में। अब इनके जो पावर प्ले के गेंदबाज है वो है Adam Milne, Boult and Ferguson. Death में है बोल्ट, मिल और फर्गूसन बेन सीयर्स से चारों, ये चारों एक एक ओवर लेके आए थे लास्ट मैच में। और इनके पास ये पांच गेंदबाज हैं जो चार चार ओवर डालते हैं, मेनली ज़रूरत पड़ती है तो इनके पास ग्लेन फिलिप्स भी है गेंदबाजी डालने के लिए, ठीक है। इसके बाद ये इनके कुछ बेंच प्लेयर्स है, अगर रविंदर फिट हो जाएंगे तो खेल सकता है, अदरवाइज अभी चांसेस तो कम ही है, ठीक है। डेविन कॉनवे रूल्ड आउट हो चुके हैं, नहीं खेलेंगे। टिम साइफर्ट का स्टैट्स देख लो, सॉरी छप्पन मैच की तिरपन इनिंग में बारह सौ चार रन, छब्बीस का एवरेज है, एक सौ पैंतीस का स्ट्राइक रेट है, आठ बार पचास किया है, लेकिन रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है। इंटरनेशनली इकतीस जीरो उन्नीस और डोमेस्टिकली पाँच सैंतीस पाँच, उतना अच्छा फॉर्म नहीं है, बट स्टैट्स अच्छा है, ठीक है। यहाँ पर आप देखो मार्क चैपमैन का स्टैट्स ठीक ठाक है, लेकिन फॉर्म अच्छा नहीं है। विलियम का स्टैट्स उतना अच्छा नहीं है। यहाँ पे मिचेल सेंटनर का स्टैट्स अच्छा है, क्लार्कसन डोमेस्टिकली काफ़ी अच्छा स्टैट्स रखते हैं, लेकिन इंटरनेशनली ज़्यादा मौके इनको मिले नहीं है। इसके बाद यहाँ पे देख लो हर एक प्लेयर का स्टैट्स देखने मिलेगा। इनके बॉलर्स का हर एक प्लेयर का स्टैट्स काफ़ी बेटर है, इनके पास बॉलर्स काफ़ी अच्छे हैं। इसके अलावा अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, फटाफट जाओ जुड़ जाओ। देखो इंपॉर्टेंट है इसलिए बोला जाता है, क्योंकि बार बार हम वीडियो नहीं बना सकते। अब इस वीडियो के बाद कोई फर्दर न्यूज़ आती है, आफ्टर टॉस की जो अपडेट रहती है वो टेलीग्राम पे दी जाती है, तो टेलीग्राम से जुड़ना मत भूलो, फटाफट जाओ जुड़ो, फ्री है बिल्कुल, तो क्यों इतना आलस कर रहे हो, जाके जुड़ जाओ, ठीक है। ऑस्ट्रेलियाई टीम की बात करते हैं तो देखो इनके ये परफॉर्मेंस है लास्ट मैच के, मिच मार्श ने एक विकेट निकाला था लास्ट मैच में। तो अब देखो इनके पास ना इनकी टीम में भयंकर चेंजेस हो सकते हैं। वो क्या चेंजेस रहेंगे, पैट कमिंस की जगह स्पेंसर जॉनसन और ये हेजलवुड या जैम्पा में से भी किसी को रेस्ट दे सकते हैं, और इनकी जगह जो खेलेगा उसका मैं प्रॉपर स्टैट्स अभी आपको दिखा देता हूँ। लेकिन एक चीज़ और ध्यान रखो कि देखो वैसे इनकी टीम से ना फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, डेविड वार्नर रूल्ड आउट हो चुके हैं, तो स्टीव स्मिथ ही खेलेंगे, जरूरत पड़ती है तो ये जॉश इंग्लिस को भी ओपन करवा सकते हैं, ऐसा होगा तो मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा, लेकिन अभी चांसेस कम है। फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, मिच मार्श ने अच्छा किया, उससे पहले यहाँ पे भी एक अच्छा किया लास्ट मैच में, पहले नहीं लास्ट मैच में। मैक्सवेल को लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं मिली, और जो भी खेले देखो ये इनके जो मेन गेंदबाज है ना वो ये चार है, पांचवें गेंदबाज के रूप में इनके पास मिच मार्श और मैक्सवेल है। तो इनके जगह पे जैसे पैट कमिंस के जगह स्पेंसर जॉनसन खेले तो ये पूरे चार ओवर करने के चांसेस रखेंगे, तो इस तरीके से इनका ध्यान रखना है। अब देखो इनके जो पावर प्ले के गेंदबाज हेजलवुड, पैट कमिंस और डेथ में इनके पास पैट कमिंस, इलिस और हेजलवुड है। अब कोई और आता है अगर वो डेथ में गेंदबाजी करता है, जैसे स्पेंसर जॉनसन आते हैं वो डेथ में गेंदबाजी करते हैं, पैट कमिंस के जगह आएंगे तो उनको कंसीडर करना है।
अब देखो इनकी टीम से लास्ट मैच में ये गेंदबाजी था, हेजलवुड के चार, पैट कमिंस के तीन, मिच मार्श के तीन और एडम जंपा के चार ओवर, इलिस के तीन ओवर। तब तक न्यूजीलैंड ऑल आउट हो गई थी। अब इनके बेंच प्लेयर्स है, मैथ्यू शॉर्ट आ सकते हैं प्लेइंग इलेवन में, अगर ज़रूरत पड़ती है तो इनके पास एक ऑलराउंडर अवेलेबल है, तो मैथ्यू शॉर्ट की वापसी हो सकती है। ये लोग किसी को भी रेस्ट दे, अगर मैक्सवेल को रेस्ट दे या जैसे भी हो, तो आपको आफ्टर टॉस पता चल ही जाएगा, ठीक है। इसके अलावा इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स देख लो, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिलेगा, तो ध्यान रखना किसका स्टैट्स अच्छा है किसका नहीं है। जैसे मैं आपको हर एक वीडियो में दिखाता हूँ ना स्टैट्स, उसी तरीके से लिखा हुआ है। एरन हार्डी तो इस टूर्नामेंट से मतलब सीरीज से ही आउट हो चुके हैं, तो खेलेंगे नहीं, शॉर्ट खेलते हैं तो बाईस का एवरेज है डोमेस्टिकली, सत्ताईस का एवरेज है, एक सौ तैंतालीस का स्ट्राइक रेट डोमेस्टिकली और इंटरनेशनली एक सौ सड़सठ का स्ट्राइक रेट है। इन पर थोड़ा ध्यान देना। बाकी इनके बॉलिंग से देखो, वैसे अगर ये लोग स्पेंसर जॉनसन को खिलाते हैं तो यहाँ पे आप देख लो इकतीस में अड़तीस विकेट है, और अगर यहाँ पे वापस वापसी होती है मिचेल स्टार्क की तो अट्ठावन इनिंग में तिहत्तर विकेट है। तो इस तरीके से आपको देखने मिलेगा यहाँ पे हर एक प्लेयर का स्टैट्स। ओवरऑल दोनों टीमों के बीच में अट्ठारह बार मुकाबले हुए हैं, न्यूजीलैंड ने छः बार और ऑस्ट्रेलिया ने बारह बार जीते हैं। दोनों टीमों के बीच में जितने बार मैच हुए हैं उसमें किसका कैसा परफॉर्मेंस रहा है हेड टू हेड वो देखें तो न्यूजीलैंड की तरफ से डेवन कॉनवे, चलो ये तो खेलेंगे नहीं, ग्लेन फिलिप ग्लेन फिलिप्स का पच्चीस का एवरेज है, फिन एलन का सत्ताईस का एवरेज है, रचिन रविंदर भी नहीं खेलेंगे, एक मैच खेले थे वैसे, अड़सठ की एवरेज से रन बनाए। बाकी किसी का उतना अच्छा स्टैट्स नहीं है। टिम साइफर्ट इस टीम के अगेंस्ट आठ इनिंग में आठ का एवरेज रखते हैं, काफ़ी खराब रिकॉर्ड है, फॉर्म भी काफ़ी खराब है। मैक्सवेल ट्वेंटी नाइन का एवरेज है, मिच मार्श फोर्टी का एवरेज है, डेविड वार्नर पच्चीस का एवरेज है, चलो ये तो खेलेंगे ही नहीं। मैथ्यू वेड का उतना अच्छा नहीं है, Travis Head thirty five, Tim David बीस का एवरेज है, ठीक है, पैट कमिंस का पच्चीस का एवरेज है। तो ऑस्ट्रेलिया काफ़ी हावी लग रही है इस टीम के ऊपर, न्यूजीलैंड टीम के ऊपर। और इस सोडी के बारह इनिंग में सत्रह विकेट है अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया, मिचेल सेंटनर सोलह विकेट, ट्रेंट बोल्ट चौदह विकेट और छः विकेट लॉकी फर्गूसन के। <clears throat> उसके बाद यहाँ से हेजलवुड का अच्छा रिकॉर्ड है, छः विकेट है चार इनिंग में अगेंस्ट न्यूजीलैंड। मैक्सवेल उतनी ज़्यादा गेंदबाजी नहीं करी इस टीम के अगेंस्ट, बाकी सबका डिसेंट सा रिकॉर्ड है। जैम्पा ग्यारह इनिंग में ग्यारह विकेट है। वेन्यू स्टेट्स यानी इस ग्राउंड पे किसके कैसे रिकॉर्ड है वो देख लेते हैं एक बार। तो टिम साइफर्ट का हेड टू हेड में बैट खराब रिकॉर्ड, वेन्यू पे भी खराब रिकॉर्ड है, फॉर्म भी काफ़ी ख़राब है, तीनों तरफ से नेगेटिव में जाते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग में ट्रम्प पिक के तौर पे ट्राई कर सकते हो क्योंकि टैलेंटेड तो है, ठीक है, कीपिंग बैकअप भी रहेगा। ग्लेन फिलिप्स नाइनटीन का एवरेज है, थर्टी सेवन का एवरेज है फिन एलन का, इनका हेड टू हेड और वेन्यू पे भी अच्छा है। डेविड वार्नर खेलेंगे नहीं, ग्लेन मैक्सवेल का ट्वेंटी नाइन का एवरेज है, ट्रेविस हेड फोर्टी फाइव एक इनिंग में बनाए, पैट कमिंस अट्ठाईस का एवरेज है, ठीक है। <clears throat> बॉलिंग से अगर हम बात करें तो टिम साउदी खेलेंगे नहीं, लॉकी फर्गूसन पाँच इनिंग में चौदह, एडम मिल आठ इनिंग में तेरह विकेट है, बेन सियर्स दो इनिंग में चार विकेट है। यहाँ पर यहाँ पर जैम्पा एक इनिंग में चार विकेट ले चुके हैं, वो लास्ट मैच की कहानी है ये, ठीक है। प्लेयर बैटल की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको प्लेयर बैटल देखने मिलेगा। जोश हेजलवुड दो बार आउट कर चुके हैं फिन एलन को, और ये थोड़ा दिक्कत खाते हैं इनके सामने।
मिचेल सेंटनर मैक्सवेल के सामने दो बार आउट हुए हैं, ग्लेन फिलिप्स हेजलवुड के साथ दो बार आउट हुए हैं और जैम्पा के सामने भी दो बार। बट जैम्पा को तो चलो इन्होंने स्कोर किया, बट हेजलवुड यहाँ इंपॉर्टेंट है और यहाँ इंपॉर्टेंट है। <clears throat> बाकी सब एक एक बार आउट हुए, डेवन कॉनवे तो खेलेंगे नहीं, ठीक है। यहाँ पर आओ तो ट्रेविस हेड उतना ज़्यादा किसी के सामने स्ट्रगल नहीं किया। स्टीव स्मिथ लॉकी फर्गूसन के सामने पाँच गेंदों में दो बार आउट हुए। मिच मार्श सेंटनर के सामने दो बार आउट तो हुए हैं, लेकिन बावन गेंदों में अस्सी रन भी बनाए। टिम साउदी उनतीस गेंदों में दो बार आउट हुए हैं, सॉरी दो बार आउट किया मिच मार्श को, लेकिन रन भी दिया है और टिम साउदी खेलेंगे नहीं, तो मिच मार्श के लिए अच्छा सिग्नल है। मैक्सवेल <coughs> सॉरी इस सोडी के सामने तीन बार और टिम साउदी चलो खेलेंगे नहीं। मैक्स सेंटनर के सामने दो बार आउट हुए, फर्गूसन के सामने दो बार आउट हुए, बाकी सब एक एक बार आउट हुए और वेड और सेंटनर के सामने तीन बार इक्कीस गेंदों में। तो अब हम चलते हैं टीम सिलेक्शन की तरफ। पिंक सेक्शन में अब थोड़ा रिस्क बढ़ जाएगा डेवन कॉनवे के ना खेलने से, क्योंकि अगर ये नहीं खेलेंगे तो देखो आपके पास थोड़े से रिस्की प्लेयर्स ज़्यादा हो जाएंगे, अब उनको लेना ना लेना रिस्क बढ़ा देगा। फिन एलन हिट और मिस टाइप के खिलाड़ी हैं, चलते हैं तो खूब चलते हैं, अदरवाइज़ ये जल्दी आउट होने के चांसेस रखते हैं। और हेजलवुड के सामने थोड़ा स्ट्रगल भी करते हैं, तो हो सकता है हेजलवुड इनको लेके चले जाए, लेकिन अगर आप इनको नहीं लोगे तो टिम साइफर्ट को लेना पड़ेगा। आप देखो टिम साइफर्ट रिसेंटली डोमेस्टिकली और इंटरनेशनली उतने अच्छे फॉर्म में नहीं है, इनका नंबर्स भी इस ग्राउंड पे और इस टीम के अगेंस्ट अच्छा नहीं है, लेकिन टैलेंटेड तो है, विकेट कीपिंग से पॉइंट देंगे, वन डाउन खेल सकते हैं। तो अगर आप रिस्क लेना चाहो तो सेफ जाने के लिए इनको लेके जा सकते हो, ठीक है। मैंने आर पार वाला प्लेयर लिया है जो या तो मुझे एक तरफा जितवाए एक तरफा हरवाए, तो आपको सेफ जाना है तो टिम साइफर्ट बेटर है। जॉश इंग्लिस थोड़ा नीचे आएंगे, अगर ये ओपन करेंगे तो सबसे बेटर चॉइस, वैसे ओपन करने के चांसेस कम है। मैथ्यू वेड काफ़ी नीचे आएंगे तो ये थोड़े से एवरेज चॉइस हो जाते हैं। बैटिंग सेक्शन में मिचेल मार्श मस्ट है पिक, क्योंकि आप ऑलराउंड एबिलिटी वाला काम कर रहे हैं, देखो बॉलिंग भी करके दे रहे हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे, कप्तानी material, best material. Glenn Phillips <clears throat> bowling के चांसेस कम है, बस एज बेटर आप इनको लेके जाओ, क्योंकि इनकी बल्लेबाजी आने के चांसेस अच्छे खासे हैं, क्योंकि इनकी टीम का टॉप ऑर्डर उतना स्ट्रांग नहीं है, तो बल्लेबाजी मैं ज़्यादा एक्सपेक्ट कर रहा हूँ इनसे। गेंदबाजी कर नहीं रहे वैसे, अगर कर गए तो सोने पे सुहागा हो जाएगा। कंसिस्टेंट स्कोरर है और अच्छी हिटिंग करते हैं, फॉर्म में भी है। और ट्रेविस हेड इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि ऑस्ट्रेलियाई टीम डोमिनेट कर सकती है, तो इनके टॉप ऑर्डर को जरूर लेके जाओ। बस यही रीज़न है कि मैंने स्टीव स्मिथ को भी ले रखा है, अदरवाइज टी ट्वेंटी में मैं स्टीव स्मिथ को ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देता हूँ, हालांकि इंटरनेशनली मैच में, डोमेस्टिकली मैं फिर भी दे देता हूँ। अब मैंने ले लिया है क्योंकि एक साइड से एंकर करते हुए बड़ी पारी खेल सकते हैं, एबिलिटी तो है, आपको पता है कितने बड़े खिलाड़ी हैं ये। चैपमैन काफ़ी नीचे आते हैं, उतने इंपॉर्टेंट शायद ना हो, ठीक है, क्योंकि बल्लेबाजी आना थोड़ा रिस्क रहता है कि बल्लेबाजी आएगी कि नहीं। ट्रेविस हेड का एक दिक्कत है, सॉरी ट्रेविस हेड का बोल रहा हूँ, ग्लेन फिलिप्स का एक दिक्कत है कि ये भी जो है हेजलवुड के सामने थोड़ा स्ट्रगल करते हैं, बट ये थोड़ा मिडल ओवर्स में आएंगे तब मैं हेजलवुड से गेंदबाजी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ। इसके अलावा टिम डेविड की बल्लेबाजी नीचे होने के कारण मैं ज़्यादा एक्सपेक्ट उनसे कर नहीं रहा हूँ। मिनी जीएल वगैरह में ले सकते हो अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि अर्ली विकेट्स गिर रहे हैं। मैं आपको ऐसा कॉम्बिनेशन भी दिखा दूंगा बाद में कि अर्ली विकेट्स अगर गिर रहे हैं तो टिम डेविड को कब लेना है मिनी जीएल या जीएल में।
Will young को ट्रंप पिक के तौर पे ट्राई कर सकते हो। देखो वैसे तो डोमेस्टिकली अच्छी फॉर्म में थे, लेकिन बड़ी पारी बड़ी स्ट्रॉन्ग टीमों के अगेंस्ट बहुत कम आती है, कंसिस्टेंट बिल्कुल नहीं रहते हैं, तो ये एक रिस्क है। टेक्निकली स्ट्रॉन्ग बल्लेबाज है, बट वही चीज़ है ना कि बड़ी टीमों के अगेंस्ट इनका परफॉर्मेंस उतना जल्दी नहीं आता है, दस में से दो तीन बार करते हैं, तो इसलिए मैंने छोड़ रखा है। ग्रैंड लीग में भले ट्राई कर सकते हो। मैक्सवेल इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, भले बॉलिंग डाले ना डाले, तगड़े हिटर है, रेस्ट मिल जाए तो अलग बात है, लेकिन वैसे must have pick. Mitchell Santner important, any time अपने आप को प्रमोट कर लेंगे left hand right hand combination बनाने के लिए। चार ओवर पूरे करते हैं, चाहे कैसे भी सिचुएशन हो, फील्डिंग अच्छे हैं, पॉइंट मिलते हैं वहाँ से भी। अगर मैथ्यू शॉर्ट खेलते हैं तो देखना कहाँ पे मेंशन होते हैं। अगर स्टीव स्मिथ नहीं खेलते और मैथ्यू शॉर्ट एक और विकल्प है इनके पास ओपनिंग का, तो अगर ये ओपनिंग करते हैं तो स्टीव स्मिथ की जगह इनको लेना है। फिर ये बॉलिंग भी कर सकते हैं, वैसे चांसेस थोड़े कम है, लेकिन अगर टीम मौका देना चाहे तो ख़राब ऑप्शन नहीं है। क्लासन को बॉलिंग से मौका मिल नहीं रहा है, बैटिंग काफ़ी नीचे, तो मैं ज़्यादा एक्सपेक्ट कर नहीं रहा हूँ। वैसे तगड़े हिटर है, ठीक है, बॉलिंग से विकेट भी निकालते हैं डोमेस्टिकली, लेकिन यहाँ पे उतना मौका नहीं मिल रहा है, तो थोड़े रिस्की हो जाएंगे अगर आप लोगे तो। मिनी जेल में भले ट्राई कर सकते हो। बॉलिंग सेक्शन से लॉकी फर्गूसन अगर इनकी टीम फर्स्ट इनिंग में गेंदबाजी करे तो लेके जा सकते हो, डेथ में आएंगे, मस्ता पिक होंगे, लेकिन सेकंड इनिंग में आराम से आ, मैं छोड़ने का रिस्क ले लूँगा, क्योंकि मैं इनकी टीम से ज़्यादा उम्मीद नहीं कर रहा हूँ कि बड़ा स्कोर का टारगेट दे, ठीक है। <clears throat> अगर इनकी टीम फर्स्ट इनिंग में बल्लेबाजी करती है तो मैं सेकंड इनिंग में फिर ज़्यादा उम्मीद नहीं कर रहा हूँ कि ऑस्ट्रेलिया के विकेट गिरे, तो इनसे मैं ज़्यादा उम्मीद इसलिए नहीं कर रहा हूँ, अदरवाइज़ है तो काफ़ी टैलेंटेड ही है। एडम ज़ैम्पा अगर फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग आती है तो आप छोड़ने का रिस्क ले सकते हो। वैसे ये किसी भी टाइप के विकेट पे विकेट टेकिंग नेचर के बॉलर है, लेकिन फर्स्ट इनिंग में हो सकता है कि इनको उतने विकेट ना मिले। सेकंड इनिंग में जैसे लास्ट मैच में हुआ कि टीम कोलैप्स कर गई, इनको गुच्छे में विकेट मिला, तो फिर से वैसे हो सकता है, तो सेकंड इनिंग में कंसीडर कर सकते हो। पैट कमिंस खेलेंगे तो मस्ट पिक रहेंगे, अगर नहीं खेलेंगे तो इनकी जगह पे स्पेंसर जॉनसन खेलेंगे तो हम स्पेंसर जॉनसन को लेंगे, ठीक है, ये ध्यान रखना है। और उसके बाद देखो ट्रेंट बोल्ट मस्ट पिक, चाहे कोई भी इनिंग हो, भले लास्ट मैच में विकेटलेस गए बट विकेट निकालने का दम है, थोड़े रन्स भी बना ले रहे हैं रिसेंटली। अब ना जेकब डफी भी इनके टीम में ऐड हुए हैं, लेकिन खेलेंगे कि नहीं वो एक अलग विकल्प है। लेकिन देखो खेलते हैं तो ये उतने विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज नहीं है जब तक कि डेथ में ना आ जाए, ठीक है। तो अभी के लिए मैंने नहीं लिया है उनको, अभी खेलना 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 ना खेलना कंफर्म नहीं है। नेथन एलिस इंपॉर्टेंट रहेंगे, विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है, चाहे कोई भी इनिंग हो, फर्स्ट इनिंग हो या सेकंड इनिंग हो, इंपॉर्टेंट तो रहते ही हैं। और स्पेशली अब ऑस्ट्रेलिया की टीम और ज़्यादा स्ट्रांग हो गई है न्यूजीलैंड में डेवन कॉनवे के और टिम साउदी के जाने से। चलो ठीक है, टिम साउदी तो आ, अलग उनका मैटर है, लेकिन डेवन कॉनवे के जाने से अब उनकी बैटिंग और थोड़ी वीक हो गई है, तो that's why ये और इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। Adam Milne wicket taking nature के गेंदबाज है। अब इनकी टीम ना कभी कभी क्या करती है कि लॉकी फर्गूसन को दो ओवर देती है कभी कभी डेथ में, और कभी कभी एडम मिल्न को दो ओवर देती है। तो जब एडम मिल्न को दो ओवर मिलते हैं तो लॉकी फर्गूसन को एक ओवर मिलता है, और जब लॉकी फर्गूसन को दो ओवर मिलता है तो इनको एक ओवर मिलता है। तो ये रिस्क बढ़ जाता है, और जो डेथ में आ गया फिर उसके विकेट निकालने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो अगर इनकी टीम फर्स्ट इनिंग में गेंदबाजी करे तो एडम मिल्न और लॉकी फर्गूसन दोनों को लेके जा सकते हो। अब हो सकता है दोनों में से कोई एक परफॉर्म करे, लेकिन जो भी परफॉर्म करेगा, जैसे लास्ट मैच में लॉकी फर्गूसन ने अच्छे विकेट्स निकाले, ये भी लेके जा सकते हैं। लेकिन अगर सेकंड इनिंग में बॉलिंग आ गई तो मैं दोनों को थोड़ा छोड़ने का रिस्क ले सकता हूँ। रीज़न मैंने लॉकी फर्गूसन के साथ जब बारे में डिस्कस कर रहा था तभी मैंने बताया आपको। हेजलवुड इंपॉर्टेंट रहेंगे, ग्लेन फिलिप्स और फिन एलन जैसे बल्लेबाजों को परेशान करते हैं। अभी तक उतने अच्छे विकेट्स नहीं मिले इनको, लेकिन मैं इनके क्वालिटी को बैक करूंगा और कोई भी इनिंग में इनको मैं लेके जाऊंगा। बेन शियर्स अगर इनकी टीम फर्स्ट इनिंग में गेंदबाजी करे तो हो सकता है सत्रह ओवर लेके आ जाएंगे। विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है, यहाँ पे थोड़ा मिडल ओवर्स में गेंदबाजी कर रहे हैं तो मैं ज़्यादा उम्मीद नहीं कर रहा हूँ, लेकिन हाँ विकेट टेकिंग एबिलिटी है, डोमेस्टिकली इन्होंने दिखाया है तो कंसीडर कर सकते हो फर्स्ट इनिंग के केस में। लेकिन वही चीज़ है ना कि सेकंड इनिंग में अगर ऑस्ट्रेलियाई टीम एक तरफा, मान लो एक तरफा भी नहीं, आसानी से जीत रही है, तो फिर इनको मैं ज़्यादा एक्सपेक्ट क्यों करूँ विकेट निकालने का, एक विकेट से ज़्यादा फिर मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ, इसलिए मैंने छोड़ दिया है। नीचे स्टार्क खेलेंगे तो मस्ट है पिक, इस ओडी अगर खेलते हैं सेकंड इनिंग में इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, तो ये आपको ध्यान रखना है। नंबर्स काफ़ी अच्छे, स्पेंसर जॉनसन खेलते खेलते हैं तो रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है इनका, चाहे आप डोमेस्टिकली उठा लो चाहे आप इंटरनेशनली उठा लो, तो खेलेंगे तो इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, ठीक है। टीम हो रही है वो कुछ इस प्रकार से है, जहाँ पे कप्तानी मैंने मिच मार्श को और वाइस कप्तानी सैंटनर को दिया है, क्योंकि डुअल रोल रहेगा दोनों का, तो सेफेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन है, इनकी बैटिंग एबिलिटी थोड़ी ज़्यादा बेटर है in compare to Santner, that's why मैंने इनको किया है अपनी टीम में कैप्टन, ठीक है। अब देखो मैं यहाँ पे चेंजेस कर सकता हूँ आफ्टर टॉस, मैंने आपको सब वीडियो में समझाया है किसका सिलेक्शन किस समय ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और किस समय नहीं है। जैसे बॉलिंग में आपको लॉकी फर्गूसन, एडम मिल्ने आप कब ले सकते हो, सारी चीज़ें आपको समझाई है। बॉलिंग में जिस तरीके से चेंजेस होगा वो भी आपको बताया, तो अकॉर्डिंगली आपको चेंजेस करना है। बस आपको टेलीग्राम से जुड़ना है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है आफ्टर टॉस की अपडेट के लिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक है, फटाफट जाओ जुड़ जाओ, वहाँ जुड़ जाओगे सारी अपडेट मिल जाएगी और वीडियो में पॉइंट समझाए गए हैं, दोनों को मिक्स करोगे तो खुद से अपनी टीम बना पाओगे। और ये स्मॉल लीग की टीम है, इसे ग्रैंड लीग में मत लगा लेना। देखो स्मॉल लीग में ना आप मैक्सवेल को भी कैप्टन वाइस कैप्टनसी के रूप में देख सकते हो इन दोनों के अलावा, तो ये तीन स्मॉल लीग के बेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन है। आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो Glenn Phillips, Travis Head, Finn Allen इनके ऊपर ट्राई कर सकते हो। अब देखो आप ग्रैंड लीग की टीम बनाओगे कैसे, कुछ एक ट्रम्प पिक्स चूंकि चेंजेस होने के अच्छे खासे चांसेस है, तो मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा ट्रम्प पिक्स। लेकिन एक कॉन्सेप्ट देखते हैं कि ग्रैंड लीग में आपको टीम बना बनानी कैसे है। अगर आप कॉन्सेप्ट फॉलो करोगे और लक आपके पास है तो आप डेफिनेटली अच्छा कर सकते हो। मैंने बताया कि सम अर्ली विकेट्स, थोड़े से अर्ली विकेट्स गिर रहे हैं दोनों इनिंग में, तो देखो मैंने यहाँ टॉप ऑर्डर के कुछ एक बल्लेबाज मिस किए हैं, यहाँ फिन एलन को मिस किया है, ठीक है, यहाँ पे मैंने स्टीव स्मिथ को मिस किया है और जॉस इंग्लिस को ले लिया मैंने इसलिए, और फिलिप्स को मैंने वीसी इसलिए किया है क्योंकि बल्लेबाजी जल्दी आएगी। Will young को मैंने लिया एक ट्रम्प पिक के तौर पे, मैक्सवेल एज कैप्टन क्योंकि सबके कैप्टन सेंटनर और मिचेल मार्श रहने वाले। बाकी यहाँ पे मैंने बेन सियर्स, लॉकी फर्गूसन और ट्रेंट बोल्ट, इनकी टीम जो है फर्स्ट गेंदबाजी कर रही है तो ये डेथ में आएंगे, डेट्स वाई इनको लिया। हेजलवुड के नंबर्स थोड़े अच्छे थे, सेकंड इनिंग में वो उनको उखाड़ फेंक सकते हैं, तो इसलिए मैंने लिया, जैसे फिन एलन को, ठीक है, तो इसलिए मैंने इनको लिया हुआ है। तो ध्यान रखना कुछ एक चीज़ें है, लॉजिकल तरीके से टीम बनाओगे तो उसके रैंक अच्छे लाने के ज़्यादा चांसेस रहेंगे, ठीक है, बस लक आपके साथ होना चाहिए। तो ग्रैंड लीग में ना आप लॉजिक के अकॉर्डिंग टीम बनाओ रोटेशन करते हुए। कुछ एक ट्रम्प पिक्स मैं आपको आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे भी बता दूंगा।
वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक है, फटाफट जाओ जुड़ जाओ। इंपॉर्टेंट है इसलिए बोला जाता है। होप करता हूँ मैंने आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सिखाया होगा। यदि आपने सीखा है तो एक लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।